अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। दोस्तों, Kuwait सरकार ने रमज़ान को लेकर नए कानून को लागू किया है। उन्होंने कहा कि रमज़ान के महीने में आप लोगों को मस्जिद से बाहर, कैफ़े के बाहर या रोडों पर कोई भी भिखारी भीख मांगता दिखाई देता है तो आप लोग हॉटलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। नंबर है nine seven two double eight two double zero, दूसरा number nine seven two double eight two double one. आप लोग एक सौ बारह पर भी कॉल करके कंप्लेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, Kuwait में जो गैर मुल्की भिखारी हैं, Kuwait में भीख मांगने का काम करते हैं, उन्हें सावधान होने की ज़रूरत है, क्योंकि वो रमज़ान के महीने में Kuwait में बिल्कुल भी भीख नहीं मांग सकते। Kuwait के कानून के तहत भीख मांगना गैर कानूनी है, खासकर रमज़ान के दौरान। साथ ही Kuwait के ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने एक नया ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि अगले हफ्ते से ट्रैफिक नियम का उल्लंघन करने वालों को पेपर स्लिप की बजाय एसएमएस के ज़रिए टिकट भेजा जाएगा। ये ऐलान Kuwait ट्रैफिक डिपार्टमेंट के अधिकारी मेजर अब्दुल्ला अबू अल हसन ने किया। उन्होंने कहा कि Kuwait में कागज़ आधारित उल्लंघन धीरे धीरे बंद कर दिए जाएंगे और सभी उल्लंघन को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से मोबाइल ऐप या पाठ संदेश के माध्यम से उल्लंघनकर्ताओं को भेजा जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप लोगों से Kuwait में किसी तरह का ट्रैफिक उल्लंघन होता है तो आप लोगों को पेपर स्लिप नहीं बल्कि आपका उल्लंघन मोबाइल में ही आपको मिल जाएगा, यानी कि वहां से आप लोगों को टेक्स्ट मैसेज मिल जाएगा कि आपने ट्रैफिक उल्लंघन किया है। साथ ही Kuwait के हवली इलाके से एक भारतीय प्रवासी को गिरफ्तार किया है। बताया है कि ये भारतीय प्रवासी Kuwait के हवाली इलाके में विदेशी शराब को बनाकर बेचने का काम करता था। इसके पास विदेशी शराब बनाने वाले कच्चे मटेरियल और औजार भी मिले। सभी को Kuwait सिक्योरिटी टीम ने जब्त कर लिया है और भारतीय प्रवासी को पकड़ लिया है। बताया है कि Kuwait में इसे सजा होगी। सजा पूरी करने के बाद इसे Kuwait से हमेशा के लिए निकाल दिया जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप लोग Kuwait में रहते हैं तो आप लोग इस तरह के काम करने से बचें। ऐसे कामों के ज़रिए आप लोगों की जान को खतरा हो सकता है। तो दोस्तों, ये थी Kuwait की कुछ इम्पोर्टेंट अहम तरीन खबरें जो हमने आप तक शेयर करी। ऐसी ही खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।